राजधानी Jaipur में आमेर रोड के ICA गैलरी में पद्मश्री रामगोपाल विजयवर्गीय की एकल प्रदर्शनी का आगाज हुआ, जिसमें रामगोपाल विजयवर्गीय ने तियालीस पेंटिंग प्रदर्शित की गई। आपको बता दें, रामगोपाल विजयवर्गीय कला इतिहास में एक ऐसा नाम है जिन्हें चित्रकला के क्षेत्र में राजस्थान से पहली बार उन्नीस सौ चौरासी में पद्मश्री से सम्मानित किया गया। उन्होंने अपने जीवन में बहुत से ग्रंथों पर चित्र बनाए। प्रदर्शनी का उद्घाटन डॉक्टर सरोज कोचर, अध्यक्ष संस्कृत अकादमी ने किया, तो वहीं गैलरी निर्देशक अभिनव बंसल, नवरत्न सर्राफ, सुधीर कासलीवाल, शांति चौधरी, पद्मश्री शाकिर अली, विद्यासागर उपाध्याय, विनय शर्मा भी मौजूद रहे।
उन्नीस सौ पैंतालीस की बनी हुई है, वो देख रहा हूँ। और ये हैमिल्टन स्टूडियो के कागज़ पर बनी हुई है, वो उसमें लगा। और इस तस्वीर को देखिए आप कि इसमें जो कल्पना से जो आंखें और जो श्रृंगार किया है सरस्वती का, वो अद्भुत है। और ये अपने मन से बनाते थे, कोई कॉपी नहीं करते थे किसी भी आर्टिस्ट की या किसी की, वो नकल नहीं करते थे। मैं तो खुद भी एक आर्टिस्ट हूँ और ये अभिनव तो हमारे दोस्त थे राधा मोहन जी, इनके दादाजी। आर्ट का ही काम है मेरा भी। मैं मेरी शंकर आर्ट गैलरी है यहीं चांदी के टकसाल पे। तो लेकिन ये विजयवर्गीय जी के चित्रों की कुछ तो मेरे पास थे और बाकी इन्होंने किए, तो इन्होंने कहा कि मैं करना चाहता हूँ एग्जीबिशन। मैंने कहा तो बहुत बढ़िया बात है, ये ट्रिब्यूट होगा उनको सबसे अच्छा है। शंकर विजयवर्गीय।
ICA गैलरी जो आमेर रोड पे स्थित है, यहाँ पर हम Jaipur के प्राइड पद्मश्री श्री रामगोपाल जी विजयवर्गीय जी की प्रदर्शनी दिखा रहे हैं। उनकी पेंटिंगों के थ्रू और कला जगत में वो जिंदा हैं अपने काम के साथ में, और आज उनकी हम प्रदर्शनी ICA गैलरी में लगा रहे हैं। ये हमारे लिए बहुत प्राइड का मौका है और उनके जो भतीजे हैं शंकर विजयवर्गीय जी, वो आज हमारे साथ में मौजूद हैं। ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात है और उन उनके सहयोग से आज हम ये एग्जीबिशन लगा रहे हैं। आशा करता हूं और निवेदन करता हूं कि Jaipur में जितने भी कला प्रेमी हैं, कला से जुड़े लोग और एक आम लोग जो उनको हम निवेदन करते हैं कि वो आए और प्रदर्शनी को देखें और आर्ट के प्रति उत्साह बढ़ाएं लोगों का। Thank you. Abhinav Bansal, I C A gallery.